Hello everyone, welcome to IFAS। तो आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आप लोग CSIR NET exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो नेट का जो भी सिलेबस है, Kya Sirf आधा सिलेबस अगर आप अच्छे से पढ़ो तो आपका नेट एग्जाम क्लियर हो सकता है, क्या आपको जेआरएफ मिल सकती है या सिर्फ एलएस मिलेगा, तो इस पर हम लोग बात करने वाले हैं। उससे पहले ना मैं क्या करता हूँ, आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी तक पिछले चार पांच बार एग्जाम में अगर आप देखोगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा भाई इस टॉपिक से इतने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब ये वाला टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मुझे करना चाहिए। तो आ जाते हैं, देखते हैं, यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने दो चार छः पिछले छः पेपर का मैं एनालिसिस लेकर आया हूँ। तो जहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि पार्ट बी और सी का सेपरेट सेपरेट है सब्जेक्ट वाइज। जैसे रियल एनालिसिस से अगर आप देखोगे फैब ट्वेंटी ट्वेंटी टू का जो एग्जाम था, पार्ट बी से सात पूछे गए थे, पार्ट सी से नौ पूछे गए थे, तो ओवरऑल सिक्सटीन क्वेश्चन पूछे गए थे। लीनियर से यहाँ पर आप देख सकते हो पंद्रह क्वेश्चन पूछे गए थे। तो अगर मैं रियल की बात करूँ तो रियल में लगभग आप कह सकते हो sixty two sixty five marks के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लीनियर में fifty five, fifty six, fifty seven marks के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और कॉम्प्लेक्स एनालिसिस देखो, यहाँ पर चार मार्क्स का, यहाँ पर चार मार्क का, तो आप देख सकते हैं कि तीस पैंतीस के लगभग पच्चीस से तीस पैंतीस के बीच में कॉम्प्लेक्स पूछा जाता है। अलजेब्रा से नौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो अगर नौ क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं तो तीन मार्क का हो जाएगा पंद्रह, और यहाँ पर कह सकते हो कि पंद्रह लगभग तीस मार्क का अलजेब्रा से भी पूछा जाता है। सिमिलरली टोपोलॉजी आप देख सकते हो, ओडी से तीन क्वेश्चन पार्ट बी में और दो क्वेश्चन पार्ट सी में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर लगभग ओडी की बात करें ना, ओडी और पीडी, कभी कभी क्या होता है कि पंद्रह सोलह सत्रह, पीडी से भी पंद्रह सोलह सत्रह इतने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और कुछ न्यूमेरिकल से पूछा जाएगा एक दो क्वेश्चन, और इंटीग्रल कैलकुलस से पूछा जाता है, स्टैट से कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर मतलब अगर हम सब्जेक्ट वाइज बात करें तो लीनियर जो है या रियल जो है, यहाँ से ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कॉम्प्लेक्स से पूछे जाते हैं, ग्रुप से पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे थे Kya Sirf मतलब आधा सिलेबस पढ़ के भी किया जा सकता है, जेआरएफ क्वालिफाई किया जा सकता है या एलएस लाया जा सकता है, तो इसका जवाब है कि हाँ लाया जा सकता है। बट अगर जो सब्जेक्ट को आप पढ़ रहे हो ना प्रॉपर तरीके से पढ़ो कि भाई एकदम अच्छे से हंड्रेड परसेंट आपको पढ़ना है, आप चाहो तो पूरा सिर्फ अप्लाइड पढ़ सकते हो, वहां से भी पूरा प्योर पढ़ सकते हो, वहां से भी क्रैक कर सकते हो। सपोज आपने क्या किया, रियल और लीनियर ये दो कर लिया, कॉम्प्लेक्स और अलजेब्रा कर लिया, इतना पार्ट भी अगर आप अच्छे से करते हो चार पार्ट, तो यहाँ से भी आपको जेआरएफ मिल सकता है, एलएस भी आपका हो सकता है। क्योंकि यहाँ पर अगर इन दोनों की बात करें तो दोनों मिलाकर लगभग एक सौ बीस मार्क या एक सौ पंद्रह मार्क्स के रियल और लीनियर पूछे जाते हैं। और आपको जेआरएफ के लिए कितने मार्क्स लाने होंगे, अभी तक का जो कुछ रहा है, मतलब बहुत ज्यादा हाई कट ऑफ जाएगा तो एक सौ दस मार्क लाने होंगे जनरल कैटेगरी से। फिर आपके साथ कॉम्प्लेक्स भी है, और एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा जिसे आप मॉडर्न अलजेब्रा भी कह सकते हो, अगर इसे आपने कर लिया तो यहाँ से भी आप मतलब ये चार टॉपिक भी अगर आप पढ़ लेते हो अच्छे से तो आपका जेआरएफ हो सकता है। अगर यहाँ से कुछ छोड़ना तो आप अप्लाइड में कुछ पार्ट कर सकते हो, ओडीपीडी। तो यहाँ पर मेरा तो यही मानना है कि अगर आप CSIR NET exam के लिए पढ़ रहे हो ना तो आपको पूरा सिलेबस पूरा नहीं पढ़ के जाना होता है, क्योंकि अगर आप पूरा का पूरा करके भी जाओगे ना, चलो आपने पूरा प्योर पढ़ लिया, अप्लाइड पढ़ लिया, न्यूमेरिकल कर लिया, सीओवी भी कर लिया, इंटीग्रल इक्वेशन कर लिया, मार्को चेन पढ़ लिया, स्टैट्स के और भी कुछ टॉपिक पढ़ लिया, एलपी भी पढ़ लिए, आप पढ़ तो जरूर लोगे लेकिन सारे क्वेश्चन एग्जाम में कर भी नहीं पाओ, क्योंकि आपके पास तीन ही घंटे का समय होगा और उन तीन घंटे में आप सारे के सारे क्वेश्चन को विजिट नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं, आप इतना करो, जैसे कि आपको लगता है कि नहीं न्यूमेरिकल आपको नहीं करना है, इंटीग्रल नहीं करना है, क्लासिक मैकेनिक्स नहीं करना है, तो ठीक है ना, कोई बात नहीं, क्योंकि आप ऑलरेडी यहाँ पर इतना कर चुके हो कि यहाँ से भी जेआरएफ लाया जा सकता है। आप पूरा पार्ट पढ़ के भी जाओगे ना तो क्वेश्चन विजिट भी नहीं कर पाओगे तीन घंटे में। मेरा तो यही मानना है कि आप जो भी पढ़ो अच्छे से करके जाओ। अगर आप सिर्फ प्योर करके जाते हैं तो भी आप पास हो जाएंगे। अगर सपोज आपने क्या किया, रियल और लीनियर कर लिया अच्छे से, अप्लाइड वाला सेक्शन अच्छे से करके जा रहे हो तो भी आप जेआरएफ ला सकते हो। मतलब ऐसे करके जाओ कि एकदम बेस्ट हो कि आपसे अच्छा कोई नहीं कर सकता, तो यहाँ पर किया जा सकता है। और मैंने बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसा भी देखा है कि जिन्होंने सिर्फ प्योर पढ़ा था, प्योर मतलब इतना पार्ट इन्होंने पढ़ा था, ये चार टॉपिक, उनसे भी वो जेआरएफ लेकर आए हुए हैं। तो बेसिकली अगर नेट एग्जाम की बात करें ना तो यहाँ पर आपको एक प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ काम करना होता है कि क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना, आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है। आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस कभी भी नहीं करके जाना होता है। अगर आप फिफ्टी परसेंट भी सिलेबस अच्छे से करके जाते हैं ना तो वहाँ से भी जेआरएफ मिल सकता है। तो I think आज के वीडियो में आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो आज के वीडियो में हम लोग यहीं पे रुकते हैं, एक तो मिलते हैं कभी किसी और सेशन में। चलिए, thank you.